कि दोस्तों हमारे पास है सेमसंग एवादिस फाइब जी सेट कंडिशन एक बार देख लीजिए गिर के बिल्कुल डिस्प्लेश की डेमेज हो चुकी है इसको चेक कर रहे हैं तो इसके डिस्प्लेश भी नहीं आ रही है अब हम इसके डिस्प्लेश के फोल्ट को रिपेर करने वाले हैं कि देखिए अब है कि सबसे पहले तो हम इस कनेक्टर को रिप्लेश करेंगे यह कनेक्टर अब मेंज है लुकवाइज यह आपको ठीक दिख रहा होगा बट यह इंटर्नल डेमेज है सबसे पहले हम इसको रिप्लेश करेंगे कि दोच सबसे पहले हैं झाल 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 प्रेंड्स डिस्प्ले आ गई है इसमें जो यह फोर्ट था वो डिस्प्ले क्नेक्टर की विए से था बोर्ड का जो किनेक्टर है यह किनेक्टर डेमेज हो गया था देखने में तो वो बिल्कुल ठीक दीख रहा था पर वो इंटर्नल डेमेज था ग्रेक्टर हमने रिप्लेस कर लिया है और यह डिस्प्ले जो है वो बिल्कुल आ रही है एक वार इसको पूरा चालो करके भी एम चेक करेंगे तो इसके लिए थोड़ा साब वेट कीजिए हाँ अगर आप हमारी चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन जरूर दवाए और वेडियो को लाइक और शेयर भी करें यह देखिए दोस्तों टश्पी वरकिंग में है विल्कुल प्रोपर वरक कर रही है यह राइटनेस भी विल्कुल ओक्य है तो हमारा काम कैसा लगा आप हमें कमेंट कर जरूर बताए फिर मिल लगें अवली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार